हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel Mukesh fine art पर। आज मैं ट्वेंटी रुपीज़ वाले Acrylic कलर से canvas board पर black and white painting सिखाऊंगा, वो भी इजी वे में। इसमें आप ऑयल painting की तरह पहले से कलर मिक्स करके नहीं रख सकते हैं, क्योंकि ये तुरंत सूख जाता है। तो पहले कोई भी painting बनाने से पहले उसको ऑब्जर्व कर लीजिए कि कहाँ मीडियम कलर करना है, कहाँ डार्क कलर करना है, कहाँ लाइट कलर करना है। और बहुत ही फुर्ती से कलर इसमें करना रहता है। जैसे मीडियम कलर, किसी भी टोन का मीडियम कलर बनाकर पहले अप्लाई कीजिए, फिर साथ में तुरंत लाइट कलर कीजिए और किसी ड्राई ब्रश से इसको सॉफ्टली मर्ज करना है। ऑयल कलर और Acrylic कलर में दोनों में एक फ़ायदा और एक नुकसान है। जैसे ऑयल कलर में आपको कोई भी painting को सूखने में छः दिन, पाँच दिन का टाइम लगता है, लेकिन Acrylic में तुरंत अगर आप चाहें कि एक दिन में किसी का painting कंप्लीट करें तो आप कर सकते हैं ईज़िली। लेकिन नुकसान ये है कि आपको बहुत ही जल्दी जल्दी कलर समझ समझ के चलाना पड़ेगा, क्योंकि सूख जाने के बाद वो लाइंस मिक्स नहीं होता है। तो कलर करने के दौरान ही आपको वो डार्क और लाइट कलर का जो लाइंस है किसी ड्राई ब्रश से गीले में ही मर्ज कर देना है, नहीं तो दो मिनट भी नहीं लगता है सूखने में इसको। मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको पेन पोर्ट्रेट, पेंसिल स्केच और वाटर कलर भी मिलेंगे, लेकिन ज़्यादातर आपको ऑयल कलर वाले painting ही देखने को मिलेंगे, क्योंकि मुझे ऑयल कलर करना ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन अब Acrylic Acrylic कलर भी बनाकर ज़्यादा इस पर अपलोड करूँगा, क्योंकि बहुत सारे फ्रेंड्स का ये कमेंट आ रहा था कि Acrylic portrait painting upload कीजिए। तो आज शुरू किया हूँ इजी कलर मिक्सिंग से। Black and white कलर बहुत इजी मिक्स हो जाता है, टोन आ जाता है। बस इसमें आपको ध्यान रखना है कि कहाँ हल्का कलर करना है तो वहाँ पर एकदम हल्का ब्लैक लेना है। जैसे जैसे डार्कर टोन में आप जाएंगे ब्लैक की मात्रा बढ़ती जाएगी। बस इसी बैलेंस को आपको रखना है, रेशियो को, वाइट और ब्लैक को। ये पूरी painting मैं सिर्फ ब्लैक और वाइट कलर मिक्स करके करूँगा।
किसी भी पोर्ट्रेट को कलर करते समय आपको ये ध्यान रखना है कि ब्रश का मूवमेंट, ब्रश को सही डायरेक्शन में मूव करना, क्योंकि फेस में हर पार्ट में अलग-अलग तरह से कर्व, कहीं स्लेंट, कहीं राउंड ब्रश को मूव करना है। ब्रश को अगर सही डायरेक्शन में मूव करते तो कलर इफेक्ट तुरंत आ जाएगा, चाहे आप किसी एक ही कलर से क्यों नहीं कर रहे हो, क्योंकि इफेक्ट फेस का जो कट्स हैं वो ब्रश मूव करने से ही आता है। painting करते समय पहला कोटिंग पे ध्यान देना है आपको, क्योंकि बहुत सारे बिगिनर्स होते हैं जिनको ये पहला कोटिंग करते समय लगता है कि painting स्पॉइल हो रहा है, ख़राब हो रहा है। इसी पॉइंट पर आपको पेशेंस रखना है।
अगर आप पोर्ट्रेट सीखना चाहते हैं, चाहे एक्रेलिक हो या वाटर कलर या ऑयल painting, वीडियो को पूरा देखिए। जब तक आप वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे आपको प्रोसेस समझ में नहीं आएगा कि शुरू कैसे किया गया और लास्ट में फिनिशिंग कैसे दिया गया। वैसे आपको रियलिस्टिक ऑयल painting सीखनी हो तो मेरे प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर विजिट कीजिए। बहुत सारे पहले से अपलोड कर चुका हूँ, ऑलमोस्ट फिफ्टी वर्क्स वहाँ अपलोडेड हैं। इसी चैनल के प्लेलिस्ट को आप चेक कीजिए। और अगर आप लाइन ड्राइंग्स सीखना चाहते हैं, face practice, nose, eyes, lips, तो मेरे दूसरे चैनल को विजिट कीजिए, Draw with Mukesh. उसमें आपको बेसिक्स ड्राइंग वीडियो देखने को मिलेंगी। आई लेसेस और आईब्रो पतले ब्रश से कीजिए, ट्रिपल ज़ीरो या डबल ज़ीरो से।
वैसे आज मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है Acrylic painting करते वक्त, क्योंकि बहुत जल्दी सूख जा रहा है, इस वजह से हम दूसरा कोटिंग या फाइनल टोन दे पा रहा हूँ।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि मैं जितने भी वीडियो डालूं आपको सबसे पहले पहुंचे। बेल आइकन भी ऑन कीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और फ्रेंड्स, एटलीस्ट मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप जितना लाइक्स देंगे मेरे वीडियो पे उतना ज़्यादा ये वीडियो किसी और को रिकमेंड करी जाएगी। मेरे इंस्टाग्राम पर जुड़ने के लिए मुझे फॉलो कीजिए Mukesh fine art. फ्रेंड्स, कहीं कहीं मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया हूँ, जिससे वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो, क्योंकि रियल टाइम में रखना पॉसिबल नहीं होता है किसी भी painting वीडियो को, क्योंकि किसी भी painting को बनाने में थ्री टू फोर आवर्स लगता है। यहाँ बैकग्राउंड में मैं एंगल ब्रश यूज़ कर रहा हूँ, जो फ्लैट होने के साथ साथ स्मूथ चलता है। पानी जितना कम हो उतना यूज़ कीजिए, क्योंकि ज़्यादा वाटर लेने से painting में थिकनेस नहीं आता है।
लास्ट में बस प्योर वाइट लेकर के जहाँ ज़्यादा आपको हाईलाइट करना है वहाँ पर बस देते जाइए। ज्वेलरी में भी उसी तरह किए हैं, सिर्फ वाइट कलर लेकर पतले ब्रश से डॉट डॉट जैसा देते जाना है। पूरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू दोस्तों। चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।